नमस्कार, विजन आईएएस के न्यूज़ टुडे के इस अंक में आप सभी का स्वागत है। इस अंक में हम आपके लिए लेकर आए हैं यूपीएससी परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण कुछ अहम खबरें। इस अंक के साथ मैं हूं दिव्या सिंह। आइए सबसे पहले बात करते हैं इस अंक की हेडलाइंस के बारे में। लार्ज हैड्रॉन कोलाइडर के तहत जारी प्रयोगों में दुर्लभ हिग्स बोसॉन का क्षय देखा गया। छत्रपति शिवाजी महाराज के राज्याभिषेक की 350वीं वर्षगांठ के उपलक्ष्य में समारोहों का आयोजन आरंभ हुआ। भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण ने वित्त वर्ष 2021-22 के लिए अपनी पहली संधारणीयता रिपोर्ट जारी की। भारत और अमेरिका ने रक्षा उद्योग के क्षेत्र में सहयोग के रोडमैप पर सहमति व्यक्त की है। पाँच जून को विश्व पर्यावरण दिवस की पचासवीं वर्षगांठ मनाई गई। एक अध्ययन के मुताबिक लोग एंटीबायोटिक दवाओं के विकल्प के रूप में बैक्टीरिया मारने वाले वायरस यानी फेज थेरेपी के उपयोग को स्वीकार कर रहे हैं। और आइए अब खबरों पर विस्तार से चर्चा करते हैं। लार्ज हैड्रॉन कोलाइडर के तहत जारी प्रयोगों में दुर्लभ हिग्स बोसॉन का क्षय देखा गया है। लार्ज हैड्रॉन कोलाइडर का संचालन यूरोपीय ऑर्गेनाइजेशन फॉर न्यूक्लियर रिसर्च यानी सर्न कर रहा है। हाल ही में LHC में किए जा रहे एक प्रयोग के दौरान एक दुर्लभ प्रक्रिया का प्रमाण मिला है। इस प्रक्रिया में हिग्स बोसॉन का क्षय जेड बोसॉन और फोटोन में हुआ है। ये क्षय ऐसे कणों के अस्तित्व का अप्रत्यक्ष प्रमाण प्रदान कर सकता है जिनका पूर्वानुमान standard model of particle physics में भी नहीं किया गया था। स्टैंडर्ड मॉडल कणों, क्षेत्रों यानी फील्ड्स और उन्हें नियंत्रित करने वाले मौलिक बलों का सिद्धांत है। वर्तमान में ये मॉडल कण भौतिकी की मूलभूत अवधारणाओं की व्याख्या करने वाला सबसे सटीक सिद्धांत है। इसमें बारह मौलिक पदार्थ कण शामिल हैं, जिन्हें क्वार्क तथा लेप्टॉन के रूप में वर्गीकृत किया गया है। ये इस सिद्धांत की व्याख्या करता है कि कैसे बोसॉन के एक व्यापक समूह से संबंधित बल धारण करने वाले कण क्वार्क और लेप्टॉन को प्रभावित करते हैं। इस मॉडल में पदार्थ के व्यवहार को नियंत्रित करने वाले तीन बलों को शामिल किया गया है। ये बल हैं विद्युत चुंबकीय बल, प्रबल बल यानी कि स्ट्रांग फोर्स और कमजोर बल यानी वीक फोर्स। वर्तमान में स्टैंडर्ड मॉडल के तहत गुरुत्वाकर्षण बल को शामिल नहीं किया गया है। हालांकि एसएमपीवी मॉडल की अपनी सीमाएं भी हैं। ये मॉडल इस तथ्य की व्याख्या नहीं कर पाता है कि गुरुत्व बल कैसे संचलन करता है। ये मैटर और एंटी मैटर के बीच की विषमता को नहीं समझ पाता। ये डार्क मैटर की संरचना की व्याख्या नहीं कर पाता और इस तथ्य की व्याख्या करने में भी असमर्थ है कि क्यों उप परमाणु कणों का द्रव्यमान उनके संघटकों के योग से ज्यादा होता है। सर्न प्रयोगशाला की स्थापना उन्नीस सौ चौवन में की गई थी। ये जिनेवा के पास फ्रांस स्विट्जरलैंड की सीमा पर स्थित है। इसमें तेईस सदस्य देश शामिल हैं। भारत एक एसोसिएट सदस्य देश के रूप में इस प्रयोग में शामिल है। और अगर हम लार्ज हैड्रॉन कोलाइडर की बात करें तो ये अब तक का सबसे शक्तिशाली कण त्वरक है। ये प्रोटॉन या आयनों को लगभग प्रकाश की गति से गतिमान करने में सक्षम है। वर्ष 2012 में लार्ज हैड्रॉन कोलाइडर ने हिग्स बोसॉन कणों की खोज की थी। हिग्स बोसॉन कण ये समझने में हमारी मदद करेगा कि मूलभूत कणों में द्रव्यमान क्यों होता है।
अगली खबर इतिहास से संबंधित है, यानी कि पेपर वन का विषय है। छत्रपति शिवाजी महाराज के राज्याभिषेक की 350वीं वर्षगांठ के उपलक्ष्य में समारोहों का आयोजन आरंभ हुआ है। तो इस वर्ष के लिए मेंस के लिए ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट भी हो जाता है। छत्रपति शिवाजी महाराज के शिव राज्याभिषेक की 350वीं वर्षगांठ के उपलक्ष्य में महाराष्ट्र के रायगढ़ किले में समारोह का आयोजन शुरू हुआ। शिवाजी महाराज का राज्याभिषेक छह जून सोलह को रायगढ़ किले में हुआ था। उसी जगह पर उन्होंने हिंदवी स्वराज या हिंदू लोगों के स्वशासन की नींव रखी थी। इस अवसर पर उन्होंने छत्रपति की उपाधि भी धारण की थी। रायगढ़ किला एक पहाड़ी किला है। ये रायगढ़ जिले में महाड से लगभग 25 किलोमीटर दूर स्थित है। आरंभिक यूरोपीय लोगों ने इसे पूर्व का जिब्राल्टर की संज्ञा दी थी। इस किले के वास्तुकार थे हिरोजी इंदुलकर। इस किले से एक कृत्रिम झील दिखाई देती है। इसे गंगा सागर झील के नाम से जाना जाता है। किले तक जाने वाला एकमात्र मुख्य मार्ग महादरवाजा यानी कि विशाल द्वार से होकर गुजरता है। रायगढ़ जिले का प्राचीन नाम रायरी था। बारहवीं शताब्दी में इस किले पर मराठा शिर्के राजवंश का अधिकार था। रायगढ़ किले का महत्व इसलिए भी है क्योंकि इस किले ने शिवाजी को आदिल शाही वंश के वर्चस्व को चुनौती देने में मदद की। साथ ही इसने कोंकण की ओर अपनी शक्ति का विस्तार करने के लिए उन्हें मार्ग प्रदान किया। ये स्थान शिवाजी के शासन के केंद्र के रूप में उभरा था। वर्ष 1680 में रायगढ़ के किले में शिवाजी का निधन हो गया था और किले में ही उनका अंतिम संस्कार भी किया गया था। इसके अलावा और भी किले हैं जो शिवाजी और मराठा साम्राज्य से जुड़े हुए हैं, जिनमें शामिल है मुरुद जंजीरा किला। यह किला अरब सागर तट पर स्थित है। इसे भारत के सबसे मजबूत समुद्री किलों में से एक माना जाता है। इस किले का विशेष आकर्षण तीन विशालकाय तोपें हैं, जिनके नाम हैं कलाल बंगडी, चावरी और लंदा कसम। दूसरा किला है कुलाबा दुर्ग। ये किला मराठा साम्राज्य के प्रमुख नौसैनिक केंद्रों में से एक था। तीसरा है प्रतापगढ़ किला। ये किला शिवाजी और अफजल खान के बीच मुठभेड़ के लिए प्रसिद्ध है। चौथा है सिंधुदुर्ग किला। इसे भारत के सबसे बेहतरीन समुद्री किलों में से एक के रूप में जाना जाता है। इसे शिवाजी के शासनकाल के दौरान कोंकण क्षेत्र के एक द्वीप पर बनाया गया था। पांचवा है शिवनेरी किला। ये किला शिवाजी का जन्म स्थान है। उन्होंने कभी भी इस किले पर शासन नहीं किया। छठा किला है पुरंदर किला। ये किला शिवाजी के पुत्र संभाजी का जन्म स्थान है। आदिल शाही वंश एवं मुगलों पर शिवाजी की जीत में इस किले की भूमिका के कारण इसे महत्वपूर्ण किला माना जाता है। इसके अलावा सातवां महत्वपूर्ण किला है तोरणा किला। सोलह वर्ष की उम्र में शिवाजी महाराज द्वारा कब्जा किया गया ये पहला किला है। और आइए अब बात करते हैं NHAI और अवसंरचना क्षेत्र की। भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण ने वित्त वर्ष 2021-22 के लिए अपनी पहली संधारणीयता रिपोर्ट जारी की। संधारणीयता रिपोर्ट में NHAI की शासी संरचना, इसके हितधारक, पर्यावरण और सामाजिक उत्तरदायित्व पहलें शामिल हैं। इस रिपोर्ट के निष्कर्षों के मुताबिक NHAI की ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन तीव्रता में वित्त वर्ष 2020-21 में 9.7 प्रतिशत और वित्त वर्ष 2021-22 में 2 प्रतिशत की लगातार कमी दर्ज की गई है। NHAI राजमार्गों के निर्माण के लिए पुनर्चक्रित सामग्रियों का उपयोग कर रहा है और इनमें पुनर्चक्रित डामर और पुनर्चक्रित एग्रीगेट शामिल हैं। पुनर्चक्रित डामर सड़क निर्माण में इस्तेमाल पुनर्संसाधित सामग्रियां हैं। इनमें डामर और अन्य सहायक सामग्रियां शामिल होती हैं। पुनर्चक्रित एग्रीगेट्स में निर्माण कार्यों के मलबे से प्राप्त सीमेंट युक्त कंक्रीट या फिर सड़क निर्माण में इस्तेमाल डामर शामिल होते हैं। NHAI ने संधारणीयता सुनिश्चित करने के लिए और ग्रीन हाउस गैस तथा कार्बन उत्सर्जन को कम करने के लिए सड़क निर्माण में कुछ सामग्रियों का उपयोग बढ़ाया है, जिनमें शामिल है फ्लाई ऐश, जो कि कोयले के दहन से प्राप्त बाई प्रोडक्ट है, गर्म बिटुमिनस मिश्रण में प्लास्टिक अपशिष्ट, स्टील स्लैग जो कि इस्पात के निर्माण से प्राप्त बाई प्रोडक्ट है, लैंडफिल साइट से प्राप्त अक्रिय सामग्रियां जो न तो रासायनिक रूप से और न ही जैविक रूप से प्रतिक्रियाशील होती हैं। इसके अलावा कॉयर या जूट जैसी जियो सिंथेटिक सामग्रियां, कोल्ड एस्फाल्ट मिक्स जो कि बिना गर्म की हुई खनिज सामग्रियां हैं, इन्हें या तो बिटुमिन या फॉर्म युक्त बिटुमिन के साथ मिलाकर बनाया जाता है। इसके अलावा कॉपर स्लैग जो कि कॉपर स्मेल्टिंग का एक बायो प्रोडक्ट है। स्टील स्लैग का उत्पादन इस्पात बनाने वाली भट्टियों में पिघले हुए इस्पात को शेष अशुद्धियों से अलग करने के क्रम में होता है। डामर सामग्री में स्टील स्लैग भी शामिल होता है। ये इस्पात और लोहे की उत्पादन प्रक्रियाओं से प्राप्त एक उप उत्पाद है। इसका उपयोग कई गतिविधियों में किया जा सकता है, जैसे कि निर्माण कार्यों और सड़क बनाने में, कृषि क्षेत्र में मृदा की अम्लीयता को कम करने की वजह से, इसके अलावा पोर्टलैंड स्लैग सीमेंट का निर्माण करने में। NHAI की स्थापना NHAI अधिनियम 1988 के तहत की गई थी। ये संस्था पूरे भारत में राष्ट्रीय राजमार्गों के विकास, रखरखाव और प्रबंधन के लिए जिम्मेदार है। ये सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय की एक नोडल एजेंसी है। इसे राष्ट्रीय राजमार्ग विकास परियोजनाओं के क्रियान्वयन का कार्य सौंपा गया है। 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस की 50वीं वर्षगांठ मनाई गई। इस दिवस को मनाने की शुरुआत संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम ने की थी। इस दिवस को 1973 से मनाया जा रहा है। विश्व पर्यावरण दिवस 2023 की थीम है प्लास्टिक प्रदूषण का समाधान। इस वर्ष इसकी मेजबानी कोटे डी आइवर ने की थी। इस अवसर पर पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने mangrove initiative for shoreline habitats and tangible incomes योजना यानी मिष्टी तथा अमृत धरोहर पहलों की शुरुआत की है। अमृत धरोहरों का उद्देश्य रामसर स्थलों के विशिष्ट संरक्षण मूल्यों को बढ़ावा देना है। इसे 2023 से 2026 तक अगले तीन वर्षों के लिए लागू किया जाएगा। इसके तहत जैव विविधता, कार्बन स्टॉक, इको टूरिज्म के अवसरों और स्थानीय समुदायों के लिए आय सृजन को बढ़ावा देने के लिए आर्द्रभूमि के इष्टतम उपयोग को प्रोत्साहित किया जाएगा। मिष्टी पहल की घोषणा केंद्रीय बजट 2023-24 में की गई थी। मिष्टी योजना का उद्देश्य समुद्र तट के किनारे और लवण कुंड भूमियों पर मैंग्रोव वृक्षारोपण को बढ़ावा देना है। इसके तहत 2023 से 2028 तक अगले पांच वर्षों में नौ तटीय राज्यों और चार केंद्र शासित प्रदेशों में लगभग 540 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र को कवर किया जाएगा। ये मनरेगा, कैंपा फंड और अन्य स्रोतों के बीच अभिसरण के माध्यम से कार्य करेगा। इसका महत्व ये है कि ये वर्ष 2030 तक ढाई से तीन मिलियन टन कार्बन डाइऑक्साइड के समतुल्य अतिरिक्त कार्बन सिंक का निर्माण करके भारत के राष्ट्रीय स्तर पर निर्धारित योगदानों यानी एनडीसीज को प्राप्त करने में मदद करेगा।
मैंग्रोव लवण सहिष्णु पादप समुदाय होते हैं। ये समुद्री और स्थलीय पर्यावरण के बीच एक संक्रमण क्षेत्र के रूप में कार्य करते हैं। ये उष्णकटिबंधीय और उपोष्णकटिबंधीय अंतर्ज्वारीय क्षेत्रों में पाए जाते हैं। इनके विकास के लिए उपयुक्त स्थितियां हैं उच्च वर्षा, जो कि हजार से तीन हजार मिलीमीटर के बीच होनी चाहिए, तापमान सीमा 26 से 35 डिग्री सेल्सियस तथा जड़ों को स्थापित करने के लिए पर्याप्त तलछट के साथ शांत जल होना चाहिए। भारत में सर्वाधिक मैंग्रोव कवर पश्चिम बंगाल में है और इसके बाद गुजरात तथा अंडमान और निकोबार द्वीप समूह का स्थान है। मैंग्रोव के लाभ ये हैं कि ये आजीविका प्रदान करते हैं, तटरेखा को स्थिर बनाए रखते हैं, कटाव रोकते हैं, कार्बन सिंक के रूप में कार्य करते हैं और स्थानीय जल की गुणवत्ता में सुधार करते हैं तथा उसे बनाए रखते हैं। भारत और अमेरिका ने रक्षा उद्योग के क्षेत्र में सहयोग के रोडमैप पर सहमति व्यक्त की है। नए रोडमैप में प्रौद्योगिकी सहयोग और सह उत्पादन को गति प्रदान की जाएगी। इसमें हवाई युद्ध और जमीनी आवागमन प्रणालियां, खुफिया सूचना तंत्र, निगरानी और टोही गतिविधियां तथा समुद्र के भीतर कार्रवाइयां होंगी। इसके तथ्यों की अगर हम बात करें तो भारत और अमेरिका आपूर्ति की सुरक्षा व्यवस्था तथा पारस्परिक रक्षा खरीद समझौते के लिए चर्चा शुरू करने पर सहमत हुए हैं। एसओएस यानी कि आपूर्ति की सुरक्षा व्यवस्था किसी भी देश में कंपनियों से अनुबंधों, उप अनुबंधों या फिर ऑर्डर्स के लिए प्राथमिकता आधारित वितरण का अनुरोध करने की अनुमति देती है। आरपीडी यानी पारस्परिक रक्षा खरीद, इसके तहत भागीदार एक दूसरे देश से रक्षा उपकरणों के पूरक अधिग्रहण के लिए सहमत होते हैं। दोनों पक्ष India US defence acceleration ecosystem यानी इंडस एक्स नामक प्रस्तावित नई पहल को लॉन्च करने पर सहमत हुए हैं। ये पहल अत्याधुनिक प्रौद्योगिकी सहयोग को बढ़ावा देगी। अमेरिका ने Quad Indo Pacific maritime domain awareness initiative यानी आईपीएमडीए में भारत की नेतृत्वकारी भूमिका का स्वागत किया है। भारत ने अमेरिका के साथ चार मूलभूत रक्षा समझौतों पर हस्ताक्षर किए हैं, जिनमें शामिल है सैन्य सूचना के आदान प्रदान पर वर्ष 2002 में general security of military information agreement यानी जीएसओएमआईए, दूसरा है वर्ष 2016 में एक दूसरे के सैन्य अड्डों का उपयोग करने के लिए logistics exchange memorandum of agreement यानी लिमोआ, तीसरा है दोनों सेनाओं के बीच अंतर सक्रियता और भारत को उच्च स्तरीय प्रौद्योगिकी के विक्रय के लिए वर्ष 2018 में communication compatibility and security agreement यानी कोमकासा। चौथा है उच्च स्तरीय सैन्य प्रौद्योगिकी, रसद और भूस्थानिक मानचित्रों को साझा करने के लिए वर्ष 2020 में basic exchange and cooperation agreement बेका। आईपीएमडीए की अगर हम बात करें तो अमेरिका ने 2022 में आईपीएमडीए की घोषणा की थी। ये स्वतंत्र और खुले प्रशांत क्षेत्र को बढ़ावा देने के लिए क्षेत्रीय साझेदारों और सहयोगियों के साथ शुरू की गई एक पहल है। इसका लक्ष्य रियल टाइम में अधिक से अधिक समुद्री स्थितिजन्य जागरूकता प्रदान करने के लिए क्षेत्रीय भागीदारों और सहयोगियों को अमेरिकी प्रौद्योगिकियों से जोड़ना है।
और आइए बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। एक अध्ययन के मुताबिक लोग एंटीबायोटिक दवाओं के विकल्प के रूप में बैक्टीरिया मारने वाले वायरस यानी फेज थेरेपी के उपयोग को स्वीकार कर रहे हैं। एंटीबायोटिक दवाओं के अनुचित उपयोग के कारण लोगों में रोगाणुरोधी प्रतिरोध में वृद्धि हुई है। इसीलिए बैक्टीरिया संबंधी रोगों को नियंत्रित करने के लिए एंटीबायोटिक दवाओं का एक विकल्प बैक्टीरियोफेज तेजी से लोकप्रिय हो रहा है। आपको बता दें कि वर्ष 2050 तक एंटीबायोटिक प्रतिरोध के परिणाम स्वरूप हर साल दवा प्रतिरोधी रोगों से 10 मिलियन लोगों की मौत हो सकती है। बैक्टीरियोफेज या फेज ऐसे वायरस होते हैं जो केवल बैक्टीरियल कोशिकाओं को संक्रमित करते हैं और उन्हीं कोशिकाओं में अपना प्रतिरूप बनाते हैं। फेज थेरेपी में बैक्टीरिया संक्रमण का इलाज करने के लिए फेज का उपयोग करना शामिल है। बैक्टीरियोफेज की खोज 1915 में ग्रेट ब्रिटेन के फ्रेडरिक डब्ल्यू टी वॉट और 1917 में फ्रांस के फेलिक्स डी हेरेली ने की थी। एंटीबायोटिक दवाएं शरीर में हानिकारक बैक्टीरिया को समाप्त करती हैं, लेकिन साथ ही कुछ लाभदायक सूक्ष्म जीवों यानी माइक्रोबायोटा को भी नष्ट कर देती हैं। इससे नई समस्याएं उत्पन्न हो सकती हैं। वहीं इसके विपरीत प्रत्येक फेज केवल बैक्टीरिया के लक्षित उपभेदों या प्रजातियों को ही टारगेट करता है। फेज थेरेपी का महत्व इसलिए भी है क्योंकि फेज से मानव कोशिकाओं को नुकसान होने की संभावना नहीं होती। इसका कारण बैक्टीरिया कोशिकाओं और मानव कोशिकाओं में मौजूद महत्वपूर्ण अंतर है, क्योंकि वे अपना प्रतिरूप बना सकते हैं। अतः प्रारंभिक खुराक अपेक्षाकृत कम मात्रा की हो सकती है। ये स्वाभाविक रूप से गैर विषाक्त होते हैं क्योंकि वे न्यूक्लिक एसिड और प्रोटीन से बने होते हैं। हालांकि फेज चिकित्सा के विकास में कई बाधाएं मौजूद हैं, जैसे कि क्लिनिकल ट्रायल की कमी है। सही फेज को खोजना एक समय लेने वाली प्रक्रिया है। फेज को पेटेंट कराने में कठिनाइयां होती हैं क्योंकि वे प्राकृतिक इकाइयां हैं। इसके अलावा बैक्टीरियोफेज के जीवन चक्र की अगर हम बात करें तो बैक्टीरियोफेज का पहला चरण है जिसमें कोशिका में वायरल जीनोम को अटैच और इंजेक्ट किया जाता है, जो कि वायरल जीनोम, होस्ट या पोषक कोशिका, बैक्टीरियल क्रोमोसोम या वायरल जीनोम हो सकता है। दूसरा स्टेप है होस्ट जीनोम का ह्रास होता है, वायरल जीनोम का प्रतिरूप और वायरल प्रोटीन का संश्लेषण होता है तीसरी प्रक्रिया में। वहीं चौथी प्रक्रिया के तहत असेंबली और रिलीज होता है जिसमें कि होस्ट कोशिका नष्ट हो जाती है और पांचवे के तहत नया वायरस आता है। और आइए बात करते हैं कुछ अन्य महत्वपूर्ण सुर्खियों की। न्याय विकास। केंद्रीय कानून और न्याय मंत्रालय ने एक न्याय विकास पोर्टल बनाया है। ये पोर्टल जिलों और अधीनस्थ न्यायपालिका के लिए बुनियादी सुविधाओं का विकास नामक एक केंद्र प्रायोजित योजना के कार्यान्वयन की निगरानी करेगा। न्याय विकास कानून विभाग उन्नीस सौ तिरानवे चौरानवे से जिलों और अधीनस्थ न्यायपालिका के लिए बुनियादी सुविधाओं का विकास नामक सीएसएस का क्रियान्वयन कर रहा है। इसके तहत न्यायिक अधिकारियों या जिला न्यायाधीशों आदि के लिए कोर्ट हॉल और आवासीय इकाइयों के निर्माण के लिए राज्य सरकारों या संघ राज्य क्षेत्र प्रशासनों को केंद्रीय सहायता प्रदान की जाती है। वित्त पोषण की अगर हम बात करें तो पूर्वोत्तर और हिमालयी राज्यों को 90 और 10 के अनुपात में दिया जाता है। केंद्र शासित प्रदेशों को 100% वित्त पोषण और शेष राज्यों के लिए 60 और 40 के अनुपात में वित्त पोषण दिया जाता है।
प्रतिकूल कब्जा यानी कि एडवर्स पोजेशन। भारत के 22वें विधि आयोग ने अपनी 280वीं रिपोर्ट में ये सुझाव दिया है कि प्रतिकूल कब्जे से संबंधित कानून को बदलने की कोई जरूरत नहीं है। प्रतिकूल कब्जे की अवधारणा इस विचार पर आधारित है कि भूमि को खाली नहीं छोड़ा जाना चाहिए, बल्कि उसका विवेकपूर्ण उपयोग किया जाना चाहिए। परिसीमा अधिनियम उन्नीस में ये प्रावधान किया गया है कि कोई भी व्यक्ति जो बारह वर्षों से अधिक समय तक किसी निजी भूमि पर या तीस वर्षों से अधिक समय से सरकारी भूमि पर कब्जा किए हुए है, वो उस संपत्ति का स्वामी बन सकता है। इसको प्रतिकूल कब्जा कहा जाता है। हालाँकि उस भूमि पर कब्जा निरंतर, निर्बाध और शांतिपूर्ण होना चाहिए। अगला टॉपिक है flying geese model. FG model औद्योगिकीकरण को देर से अपनाने वाली अर्थव्यवस्थाओं में औद्योगिक विकास का एक सिद्धांत है। इसे 1930 के दशक में जापानी अर्थशास्त्री कानामे आकामात्सु ने विकसित किया था। ये मॉडल औद्योगिकरण को देर से अपनाने वाली अर्थव्यवस्थाओं, विशेष रूप से जापान और पूर्वी एशियाई देशों में हुए औद्योगिकरण की प्रक्रिया की व्याख्या करता है। इस मॉडल के मुताबिक यूएसए वैश्विक स्तर पर और जापान एशिया में आर्थिक नेतृत्व करने वाले गीज या फिर कलहंस के समान है। इसके बाद उभरती हुई अन्य एशियाई अर्थव्यवस्थाओं का स्थान है, जिसके परिणाम स्वरूप उन्हें आर्थिक सफलता मिली। आधुनिक फ्लाइंग गीज मॉडल की क्षेत्रीय विकास संबंधी अवधारणा में पहले से ही एक हायरार्की को मान लिया जाता है और इसके मुताबिक प्रभुत्वशाली अर्थव्यवस्थाएँ समृद्धि के केंद्र की भूमिका निभाती हैं और विकासशील अर्थव्यवस्थाएँ उनके पीछे चलती हैं। प्राकृतिक शीतलक के रूप में कार्बन डाइऑक्साइड। भारतीय नौसेना ने देश में अपनी तरह का पहला 100 किलोवाट क्षमता का एसी संयंत्र शुरू किया है। इसे भारतीय विज्ञान संस्थान बेंगलुरु के सहयोग से तैयार किया गया है। ये एसी संयंत्र प्राकृतिक शीतलक कार्बन डाइऑक्साइड पर आधारित है। और आइए बात करते हैं प्राकृतिक शीतलक कार्बन डाइऑक्साइड के बारे में। CO2 में कई विशिष्ट तापीय भौतिक गुण होते हैं। उदाहरण के लिए बेहतर ऊष्मा अंतरण गुणांक, दबाव जनित क्षय के प्रति अपेक्षाकृत असंवेदनशील और बहुत कम श्यानता। व्यवहारिक उपयोग के स्तर पर CO2 आधारित प्रणाली उत्कृष्ट प्रदर्शन करती है। इसके मुख्य कारण है इसकी ऊष्मा विनिमय प्रणाली बेहतर है। CO2 का द्वितीयक तरल पदार्थ के रूप में उपयोग करने पर पंपिंग के लिए बहुत कम ऊर्जा की जरूरत पड़ती है। ठंडी जलवायु में सर्दियों के दौरान इसमें बहुत कम संघनित दबाव के साथ कार्य करने की क्षमता होती है। इसके अलावा महासागर गणना। महासागर गणना नामक एक नई पहल का उद्देश्य एक दशक के भीतर एक लाख नई समुद्री प्रजातियों को खोजना है। इस तरह से समुद्री जैव विविधता के ज्ञान का विस्तार करना है। इस पहल को अज्ञात समुद्री जीवन की खोज के लिए कई संस्थाओं ने संयुक्त रूप से आरंभ किया है, जिसमें शामिल है निप्पॉन फाउंडेशन, ये जापान में गैर लाभकारी परोपकारी संगठन है, और दूसरा है नेक्टन फाउंडेशन, जो कि यूनाइटेड किंगडम में समुद्री विज्ञान और संरक्षण संस्थान है। इस पहल के तहत वैज्ञानिकों को समुद्री जैव विविधता हॉटस्पॉट में अभियानों पर भेजा जाएगा। ये वैज्ञानिक अज्ञात समुद्री प्रजातियों की खोज में हाई रिजोल्यूशन इमेजरी, डीएनए अनुक्रमण और मशीन लर्निंग जैसी अत्याधुनिक प्रौद्योगिकियों का उपयोग करेंगे। इससे पहले 2000 और 2010 के बीच हुई समुद्री जीवन की गणना ने समुद्र में जीवन की विविधता, वितरण और प्रचुरता दर्ज की थी। 80 देशों के 2700 से ज्यादा वैज्ञानिकों ने इस गणना में योगदान दिया था।
और आइए अब बात करते हैं टाइगर रिजर्व्स के बारे में। Dudhwa tiger reserve. Dudhwa tiger reserve के बफर जोन में मादा रॉयल बंगाल टाइगर देखी गई है। दुधवा रिजर्व उत्तर प्रदेश के लखीमपुर खीरी में स्थित एक संरक्षित क्षेत्र है। ये क्षेत्र भारत नेपाल सीमा पर अवस्थित है। इस रिजर्व में दुधवा राष्ट्रीय उद्यान तथा पास के दो अभ्यारण्य किशनपुर और कतरनिया घाट शामिल हैं। दुधवा संरक्षित क्षेत्र को उन्नीस सौ अट्ठावन में वन्य जीव अभ्यारण्य घोषित किया गया था। इसके बाद इसे 1977 में राष्ट्रीय उद्यान का दर्जा दिया गया। वर्ष उन्नीस सौ अट्ठासी में ये टाइगर रिजर्व परियोजना में शामिल हो गया। इसमें महत्वपूर्ण जीव जंतु हैं बाघ, तेंदुआ, हाथी, स्लॉथ बियर आदि। दूसरा महत्वपूर्ण टाइगर रिजर्व है कलक्कड़ टाइगर रिजर्व या कलक्कड़ मुंडन तुरई टाइगर रिजर्व यानी KMTR। ये दक्षिणी पश्चिमी घाट में तमिलनाडु के तिरुनेलवेली और कन्याकुमारी जिलों में विस्तृत है। इसकी वनस्पति का प्रकार धीरे धीरे सूखे कटीले वन से शुष्क पर्णपाती वन में बदल जाता है। KMTR में दो निकटवर्ती अभ्यारण्यों कलक्कड़ वन्यजीव अभ्यारण्य और मुंडन तुरई बाघ अभ्यारण्य के अलावा वीरापुली और किलामलई आरक्षित वनों के हिस्से भी शामिल हैं। कलक्कड़ वन्यजीव अभ्यारण्य की स्थापना मुख्य रूप से शेर की पूंछ वाले मैकॉक के संरक्षण के लिए की गई थी। KMTR Agasthyamalai biosphere reserve का हिस्सा है। ये एक अंतर्राज्यीय केरल और तमिलनाडु के बीच बायोस्फीयर रिजर्व है। तामिरबरणी नदी और तेरह अन्य नदियां KMTR से निकलती हैं। इस कारण ये नदी अभ्यारण्य के रूप में प्रसिद्ध है। यहाँ पाए जाने वाले जीवों में तेंदुआ, भारतीय पैंगोलिन, माउस डियर और ग्रेट इंडियन हॉर्नबिल शामिल है। इंडिया रैंकिंग 2023। केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय ने देश में उच्चतर शिक्षण संस्थानों की इंडिया रैंकिंग का आठवां संस्करण जारी किया। ये ranking national institutional ranking framework पर आधारित है। NIRF में मापदंडों की पांच व्यापक श्रेणियां हैं। शिक्षण अधिगम और संसाधन यानी टीचिंग लर्निंग एंड रिसोर्सेज, अनुसंधान और व्यावसायिक अभ्यास, स्नातक परिणाम, समावेशिता और आउटरीच तथा धारणा। तो आइए जानते हैं कि इंडिया रैंकिंग 2023 संस्करण में नया क्या है। इसमें कृषि और संबद्ध क्षेत्रक नामक एक नया विषय शामिल किया गया है। इंडिया रैंकिंग में नवाचार रैंकिंग को शामिल किया गया है। पहले इसे Atal ranking of institution on innovation achievements में शामिल किया गया था। आर्किटेक्चर के दायरे का विस्तार कर इसे आर्किटेक्चर एंड प्लानिंग नाम दिया गया है। समग्र श्रेणी में भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान मद्रास को सर्वोच्च रैंकिंग प्रदान की गई है और इसके बाद भारतीय विज्ञान संस्थान का स्थान है। अगला टॉपिक है मेडिकल काउंटर मेजर्स। हाल ही में G twenty health working group की तीसरी बैठक आयोजित हुई है। इस बैठक के दौरान एमसीएम यानी मेडिकल काउंटर मेजर्स में अनुसंधान और विकास पर वैश्विक सहयोग नेटवर्क को मजबूत करना इस नाम से एक अलग से कार्यक्रम आयोजित किया गया था। मेडिकल काउंटर मेजर्स का उपयोग रासायनिक, जैविक, रेडियोलॉजिकल या फिर परमाणु खतरों से संबंधित बीमारियों के निदान, रोकथाम या उपचार के लिए किया जाता है। इसमें शामिल हो सकते हैं जैविक उत्पाद जिसमें कि टीके, रक्त उत्पाद और एंटीबॉडी शामिल हैं, दवाएं जो कि रोगाणुरोधी या फिर एंटीवायरल दवाएं हैं। इसके अलावा उपकरणों की बात करें तो इसमें खतरे के अभिकारकों की पहचान करने के लिए नैदानिक परीक्षण और पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट यानी पीपीई शामिल हैं।
मैग्नेटाइट मैग्नेटाइट युक्त चट्टानों और अल्ट्रामैफिक चट्टानों की पहचान करने के लिए दक्षिणी बिहार में रिमोट सेंसिंग और हवाई सर्वेक्षण किया जाएगा। मैग्नेटाइट युक्त चट्टानों के साथ साथ अल्ट्रामैफिक चट्टानों में आमतौर पर chromite, nickel, platinum group of elements, सोना आदि धातुएं पाई जाती हैं। मैग्नेटाइट एक काला, अपारदर्शी और चुंबकीय खनिज है। ये कठोर खुरदरी सतह पर रगड़ने पर एक काली रेखा छोड़ देता है। ये सबसे प्रचुर मात्रा में पाए जाने वाले धातु ऑक्साइड्स में से एक है। इसकी क्रिस्टलीय संरचना में लौह आयन के फेरस और फेरिक दोनों रूप पाए जाते हैं। इसे भूलवश अक्सर हेमेटाइट और इल्मेनाइट यानी टाइटेनियम समझ लिया जाता है। अधिकतर मैग्नेटाइट बड़े पिंड के रूप में प्राप्त होता है, जिसे आमतौर पर लोड स्टोन कहा जाता है। इसके साथ ही ये अंक समाप्त होता है। अगले अंक में फिर मुलाकात होगी कुछ अन्य महत्वपूर्ण खबरों के साथ। तब तक अपने लक्ष्य के लिए तत्पर रहिए और अगर आपको हमारा कंटेंट अच्छा लगता है तो इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। और अब हमें यानी विजन आईएएस की पूरी टीम को दीजिए इजाजत। नमस्कार।